नमस्कार, आप देख रहे हैं फायर मीडिया और मैं हूं आपके साथ शीतल शर्मा। जैसे ही पंचायती चुनाव होते हैं वैसे ही लोगों को ऐसा लगता है कि अब ज़मीनी स्तर पे विकास होगा, गांव का विकास होगा और तभी जो है हमारे ज़िले का विकास होगा। जब ज़िले का विकास होगा तो हमारे देश का भी विकास होगा और एक दिन ऐसा आएगा कि देश विकसित होगा। लेकिन पंचायती चुनावों के बाद अक्सर देखने को मिलता है, मैं अपने किश्तवाड़ की बात करूं, अपने ज़िला किश्तवाड़ की बात करूं, अक्सर यहाँ पे ऐसा देखने को मिलता है कि पंचायती चुनावों के बाद अक्सर एक दूसरे की पुरानी ज़िदें या फिर इस तरह की घटनाएं जो हैं सामने आती हैं, कोई विकास कोई कुछ नहीं होता है। चलिए इस वक्त इस सब पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पंचायत खोरी सरूर से, जो ब्लॉक द्रबशाला में है। ब्लॉक द्रबशाला के इस इलाके में ये पंचायत पड़ती है। वहाँ से इस वक्त हमारे साथ रामलाल परिहार जी, जो एक्स चेयरमैन भी रह चुके हैं उस पंचायत के, जानते हैं इन, इनसे कि आखिर इनको क्या वजह पड़ी हमारे साथ अप्रोच करने की, इनको क्या वजह पड़ी मीडिया के सामने आने की और क्या-क्या दिक्कतें हैं इनकी पंचायत में। आइए इनसे बात करते हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बताइए और क्या वजह रही आज आपको कि आज आपको मीडिया के सामने आना पड़ रहा है।
मैं रामलाल परिहार, Ex chairman panchayat Saroor, मैं मौज़ा धार का रहने वाला हूँ। मुझे आज आप की वसातत से पंचायत खोरी के पंचान सरपंच वगैरह से बात करने का मौका मिला है, अपनी रिक्वेस्ट ही कहो उन तक रखने का मौका मिला है। मुझे बहुत टेंशन है, मैं बहुत दुखी हूँ कि हमने उन लोगों को वोट देकर कामयाब किया था, नए लोग लाए थे, पुराने जो लोग थे उनको रोका था, कुछ लोग हमसे नाराज़ भी हैं, तब भी हम बीच में आए थे इलेक्शन में। हमने अच्छे अच्छे अपनी तरफ से अच्छे अच्छे चेहरे वहाँ पंचायत खोरी में लाए थे। सरपंच एक बहुत अच्छी लड़की जो पढ़ी लिखी और बहुत समझदार है उसको लाया था। वहाँ के पंच जितने भी हैं अच्छे थे, उनको लाया था कि वो कुछ हमारी डेवलपमेंट करें, हमारी इस पंचायत को आगे लें, यहाँ जो काम रुके हुए हैं उनको पूरा करें। लेकिन बहुत अफसोस है कि वहाँ कुछ पहचान जो लड़ रहे हैं, न जाने किस बात पर झगड़ा कर रहे हैं। कभी किसी दुकान पर मीटिंग है, कभी किसी सड़क में मीटिंग है। मेरी उनसे गुजारिश है, मेरी वहाँ के सरपंच से गुजारिश है कि वो एक इजलास तलब करे, वहाँ के पंचायत सेक्रेटरी की मध्यस्थता से एक इजलास जो है, जिसकी उसके पास पावर है, वो तलब करे और उस इजलास में मेम्बरान के अलावा, पंचान के अलावा वहाँ के जो सीनियर सिटीज़न हैं उनको भी बुलाए। मैं भी वहाँ का एक पुराना आदमी हूँ, मैं भी अपना नाम पेश करता हूँ, मुझे भी मदऊ किया जाए और बाकी वहाँ के जो अच्छे अच्छे लोग हैं उनको भी बुलाया जाए। हम देखेंगे, हमें दुख है, हम देखेंगे ये लड़ाई किस चीज़ की है, ये बाहर के लोग क्यों वरगला रहे हैं, ये बाहर के लोगों का के उनके फेवर में क्यों आ रहे हैं ये लोग और हमारी पंचायत को ये बदनाम कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आती है बाहर के लोगों को इससे क्या फ़ायदा है। मैं वहाँ के सरपंच, वहाँ के मेंबर, वहाँ के सेक्रेटरी, वहाँ के वाइस सरपंच, वहाँ के ब्लॉक चेयरमैन को ये बता देना चाहता हूँ, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ, वो पंचायत एक्ट पढ़ें, उनको क्या क्या जिम्मेवारी है वो जिम्मेवारी वो निभाएं। आजकल खोरी ब्लॉक एक पिक्चर बनी हुई है, बहुत मतलब बदनामी हो रही है हमारे ब्लॉक की। जहाँ भी जो, जो भी आदमी मिलता है वो बोलता नहीं जी ऐसा है, नहीं जी वैसा है। कोई कहाँ जाकर मीडिया में बात करता है, न जाने इधर कौन रिपोर्टर है, कौन सी मीडिया है यहाँ, कोई कहाँ बयान देता है, कोई जाकर किसी सड़क में बयान देता है, कोई जाकर किसी दुकान पर बयान देता है। इकट्ठे क्यों नहीं होते हैं? सरपंच क्यों नहीं बुलाता है इनको? सरपंच से रिक्वेस्ट है इन सबको बुलाए। कौन सी बात है जो हल नहीं होती है? यहाँ हमारा पड़ोसी मुल्क है, बदमाश मुल्क है। मुझे पार्लियामेंट्री अनपार्लियामेंट्री टॉक कर गया मैं, तो उस वो इतना बुरा मुल्क है, लेकिन फिर भी हमारा जो देश है, जो हमारा भारत है, वो कह रहा है कि हम बातचीत से मसला हल। कौन सा मसला है जो बातचीत से हल नहीं हो सकता है? और मैं देखो, मैं वहाँ के पंचान से ये बात, जो कुछ पंच वहाँ बिगड़े हुए हैं, देखो मैं सबका नहीं बोलूँगा, मैं उनको बार बार ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस तरह बदनामी होती है। आजकल के जवान, आजकल के नौजवान बहुत चालाक हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उनके दिमाग में ये शक पड़ गई है कि ये लोग क्यों रूठ रहे हैं, क्यों लड़ रहे हैं, कहीं बंदर बांट में इनको कुछ ऐसी बात तो नहीं हुई है। लिहाजा मैं इस चीज़ का हल ढूंढने के लिए एक बहुत सियानी बात आपको बोलना चाहता हूँ, बड़े तरीके से बोलता हूँ कि आप बाहर के किसी भी आदमी के इसमें नहीं आए, फेवर में नहीं आए। और जो भी आप लोगों को आपस में गिले शिकवे हैं वहाँ दूर करो, ताकि हमारे इस हलके में जो हमारा ये पंचायत हलका खोरी है, इसकी तरक्की हो, यहाँ डेवलपमेंट हो।
सर, आप कह रहे हैं कि बाहरी लोग जो हैं वो पंचायत में आकर मनमुटाव डाल रहे हैं पंचों और सरपंचों के बीच, आखिर क्या वजह है और कौन लोग हैं वो बाहरी लोग जो इस तरह से पंचायत के अंदर पंचायत के लोगों में मनमुटाव डालने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, ये सियासत है, मैं तो क्लियर बताऊंगा, ये सियासत है। कौन बीजेपी है, कौन कांग्रेस है, कौन पैंथर है, कौन एनसी है, कौन अपनी पार्टी है, कौन क्या है, कौन क्या है, ये सिर्फ सियासी लड़ाई है। और ये नहीं हो, ये मुझे पसंद नहीं है ये बात। ये सिर्फ सियासी लड़ाई है, सियासत को यहाँ बीच में लाना नहीं है। यहाँ हमने डेवलपमेंट करनी है अपनी पंचायत की, लेकिन पंचायत में मेरे ख्याल में ऐसा नहीं होना चाहिए। हमने बड़ी उम्मीद से इन लोगों को चुना है, यहाँ के सरपंच को चुना है, यहाँ के वाइस सरपंच को चुना है, यहाँ के मेंबर्स, जितने भी पंचायत मेंबर्स हैं, हमने कोशिश की है लगभग कि वहाँ बगैर इलेक्शन के ही इनको हम आगे भेजें, लेकिन जहाँ नहीं माना है वहाँ भी हमने रातों रात कंप्रोमाइज़ करके अच्छे आदमी भेजे थे, लेकिन न जाने इनको कौन क्या हवा लगी है, क्या हुआ है कि ये बाहर के लोगों में इस सियासत को क्यों ला रहे हैं। मैं आपसे एक मुख्तसर इनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इनको वहाँ के गरीब आवाम का ख्याल करना है। आज मैं महकमा माल से भी गुजारिश करना चाहता हूँ, आज जॉब कार्ड की वेरिफिकेशन हो रही है। जॉब कार्ड की वेरिफिकेशन की जो सर्टिफिकेट है, जो उसकी एक आइडेंटिटी है, वो पावर वहाँ के नंबरदार, चौकीदार, सरपंच, वार्ड मेंबर के पास है। तो मैं महकमा माल से गुजारिश करता हूँ, खास करके तहसीलदार द्रबशाला से मेरी गुजारिश है कि वहाँ के गरीब आवाम को इस सख्त गर्मी में वो नहीं दौड़ाएं। नंबरदार, चौकीदार से जो कोई उनका वो चूल्हा वगैरह क्या फॉर्मेलिटी है, तो सबसे बड़ी जानकारी जो है वो नंबरदार चौकीदार को होती है चूल्हा वगैरह के बारे में, तो वो उनसे सर्टिफिकेट लेकर और उनकी वेरिफिकेशन जल्दी कराएं। उनको दर बदर इस इस बीमारी जो महामारी फैली हुई है, इसमें उन गरीब लोग को किश्तवाड़ या कहीं दूसरी जगह न भेजें।
सर, पिछले कुछ दिनों में लॉकडाउन रहा इस महामारी के कारण, तो कैसा रोल रहा आपके सरपंचों और पंचों का आपकी पंचायत में? किस तरह से उन्होंने ज़मीनी स्तर पर काम किया, चाहे वो राशन का काम हो या स- सरकार की योजनाओं का काम हो, तो क्या कैसा रोल रहा जो है सरपंचों का और पंचों का? क्योंकि आप कह रहे हैं कि आपसी मनमुटाव भी है पंचायत में।
देखिए, बहुत हैरानगी है, उन दिनों बहुत अच्छा रहा।
सरपंच घर घर जाता जाती रही, मेंबर भी आते रहे, न जाने आज कौन खा गया इनको, क्या बला लग गई। तब ठीक था, जो चीज़ें हमने नहीं देखी थी, मास्क बांटे गए, वो क्या बोलते हैं जो सैनिटाइज़र वो होता है वो बांटा गया, उनको दिखा, सोशल डिस्टेंस के बारे में इन लोगों ने बताया। सरपंच वहाँ की जो है वो घर घर गई, घर घर जाके उसने सोशल डिस्टेंस के बारे में लोगों को समझाया। मुझे समझ नहीं आती है आज क्या हुआ इनको, और इससे ये बदनाम भी होंगे। देखो मैंने पहले भी बोला, लिहाजा मैं दोबारा सरपंच से गुजारिश करता हूँ कि वो फ़ौरन इजलास तलब करे और जो मन मुटावा है इसको दूर करने की कोशिश करे और ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट पंचायत की हो।
जी सर, वहाँ के एक्स चेयरमैन होने के नाते क्या संदेश रहेगा आपकी पंचायत के लोगों के लिए, आपकी पंचायत के पंचों के लिए, सरपंचों के लिए क्या संदेश देंगे आप?
मेरी उनसे हाथ जोड़कर विनती है कि वो सिर्फ ये मन मुटावा अपना दूर करें और वहाँ की पंचायत क्या जो हमारे खोरी पंचायत है वहाँ की डेवलपमेंट का ख्याल रखें और वहाँ जितना भी काम जो पड़े हुए हैं वो, वो पूरा करें और वहाँ जो हमारा भाईचारा अरसा कदीम से कायम है, हिंदू मुस्लिम भाईचारा जो हमारा मिसाल है वहाँ की, उसको कायम रखें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ रामलाल परिहार जी, जो ब्लॉक द्रबशाला से हैं, खोरी पंचायत से एक्स चेयरमैन भी रह चुके हैं। खास एक्सक्लूसिव बातचीत की इनके साथ हमने और इनका आज मीडिया के सामने आने का मुख्य कारण था पंचों और सरपंचों के बीच या फिर जो भी पंचायत के अंदर लोग हैं, आपसी मनमुटाव, आखिर क्यों पंचायतों के बीच आपसी मनमुटाव होते रहते हैं, ये आज की बात नहीं, अक्सर ये किश्तवाड़ के अंदर हम कुछ दिनों से देखते आ रहे हैं। किश्तवाड़ ब्लॉक की बात करें तो यहाँ भी पंचों, सरपंचों और जो चेयरमैन हैं उनके आपसी मनमुटाव जो है ज़्यादा दिख रहे हैं। जहाँ विकास होना चाहिए था वहाँ सिर्फ आपस में लड़ाई लड़ने लगे हैं। तो क्या ऐसे देश का विकास होगा? आप देखते रहिए fire media. Camera person Samail Sharma के साथ शीतल शर्मा, किश्तवाड़।